Hello everyone, welcome to Super Shiksha और मेरा नाम है एडवोकेट संयोग व्यास। मैं आपके साथ आज एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं। आज से हम जिस सीरीज को स्टार्ट करने वाले हैं वो सीरीज होगी indian polity और कॉन्स्टिट्यूशन। तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्पेशली अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं UPSC के लिए, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं STATE PCS के लिए, JUDICIARY के लिए या किसी भी ऐसे गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए, और अगर गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी आपको किसी वजह से, किसी एग्ज़ाम की वजह से कॉन्स्टिट्यूशन या indian polity पढ़ना पड़ रहा है, तो ये video आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि इस video सीरीज़ में, ना कि सिर्फ इसी video में और आने वाले सारे वीडियोस में, इस video के साथ साथ जितने भी आगे वीडियोस आएंगे उन सारे वीडियोस में मैं आपके साथ indian polity के बहुत ज़्यादा important historical and exam point of view से जो मार्क्स दिलाने वाले प्रोविजंस होते हैं उन सबको डिस्कस करूंगा। तो इस पूरी सीरीज़ को ध्यान से देखना, किसी भी video को मिस मत करना। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, राइट। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास में जो बेल आइकन होगा उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दो और जल्दी से मुझे इस video के लिए एक लाइक भी दे दो। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम हमारा पहला जो video है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। Now this is about making of the Indian constitution. तो making of the Indian constitution पे भारत का संविधान कैसे बना, इसके ऊपर ये पहला video होने वाला है। और इसमें मैं स्टार्ट करूंगा इस video को constituent assembly से, संविधान सभा, जिसको हिंदी में संविधान सभा बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं constituent assembly, उससे ये पूरा का पूरा video स्टार्ट होगा। देखो, सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं। So in the year 1934 M N Roy, right, M N Roy जो कि बेसिकली एक कम्युनिस्ट थे, उनकी साइड से ये आइडिया आया था, राइट। उनके साइड से ये आइडिया आया था कि इंडिया के लिए एक इंडियन constituent assembly जो है वो सेपरेटली कॉन्स्टिट्यूट होनी चाहिए। तो 1934 में ये आइडिया आ गया। उसके बाद 1935 में क्या हुआ, 1935 में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ऑफिशियली डिमांड किया कि constituent assembly बनाई जाए। ये डिमांड कांग्रेस की साइड से आई। फिर 1938 में पंडित नेहरू ने डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन बने जो कि फ्री हो। फ्री से यहाँ ये मतलब है कि जो इंडियंस अपने लिए खुद बनाएं, जो भारतीय लोग अपने लिए अपना खुद का संविधान बनाएं जिसमें कि बाहर वालों का कोई इन्वॉल्वमेंट ना हो। फाइनली इन द ईयर 1940, 1940 में इस डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया अगस्त ऑफर में। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस डिमांड को एक्सेप्ट किया, लेकिन फिर देखो आगे क्या होता है।
1942 में sir Stafford Cripps, a member of the cabinet, came to India, draft proposal, उन्होंने एक ड्राफ्ट प्रपोजल दिया और वर्ल्ड वॉर टू का उन्होंने एक ये सहारा लिया और उन्होंने ये कहा कि ठीक है हम constituent assembly को बना देंगे, लेकिन सबसे पहले आप वर्ल्ड वॉर टू को ख़त्म होने दीजिए। वर्ल्ड वॉर टू जो कि 1945 में ख़त्म हुआ, तो 1942 में उन्होंने ये बात कही। डिमांड इसकी 1934 से हो गई थी और 1942 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बोल दिया कि ठीक है हम बना देंगे, बट सबसे पहले आप वर्ल्ड वॉर टू को ख़त्म होने दीजिए। लेकिन अब देखो यहाँ कहानी में आता है ट्विस्ट। जहाँ पॉलिटिक्स होती है ना वहाँ ट्विस्ट भी होते ही होते हैं। और अगर आप किसी भी कंट्री की हिस्ट्री को उठा के देखोगे, स्पेशली इंडिया की हिस्ट्री को उठा के देखोगे, तो आपको बहुत सारे पॉलिटिकल ट्विस्ट मिलेंगे। 1942 में ब्रिटिशर्स ने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन जो मुस्लिम लीग थी ना उसने कहा कि नहीं, हम इसको नहीं मानते, हम संविधान सभा का प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि वन नेशन थ्योरी ना हो, टू नेशन हो, दो अलग अलग कंट्रीज बने, हिंदुस्तान अलग हो, पाकिस्तान अलग हो। तब पाकिस्तान की डिमांड होने लग गई थी और उन्होंने कहा कि उसके लिए अलग से constituent assembly बने। मुस्लिम लीग की डिमांड थी, लेकिन इस डिमांड को एक्सेप्ट नहीं किया गया, इस डिमांड को रिजेक्ट कर दिया गया। और फिर आया साल 1946 का। 1946 का साल बहुत हिस्टोरिकल ईयर है, बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि नवंबर 1946 में, नवंबर 1946 में ये डिसाइड हुआ टू कॉन्स्टिट्यूट, क्या बनाने के लिए, कॉम्पोजिशन की गई किसकी, constituent assembly के लिए। तैयार हो गए, स्कीम फॉर्मुलेट करी किसने, कैबिनेट मिशन का ये प्लान था कि constituent assembly को बनाया जाए। अब ये constituent assembly, ये संविधान सभा, बेसिकली ये वो असेंबली होने वाली थी जो कि भारत के संविधान को बनाने वाली थी, जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने वाली थी। बेसिकली हमारे देश की फाउंडेशन को बनाने का काम constituent assembly को दिया गया था। मैं अगर आज की बात करूं, आज हम जिस इंडिया में रहते हैं, जिस भारत में हम रहते हैं, जिस देश में हम रहते हैं, वहाँ JUDICIARY है, लेजिस्लेचर है, लेजिस्लेचर है, एग्जीक्यूटरी है, जो अलग-अलग ऑर्गन्स हैं हमारे सिस्टम की, वो अलग-अलग ऑर्गन्स किसने बनाई हैं? वो अलग-अलग ऑर्गन्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाई, और उस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया constituent assembly ने, संविधान सभा ने इस स्ट्रक्चर को बनाया जो आज हम हमारी पसंद के नेता को हम चुन सकते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हम चूज़ कर सकते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हम चूज़ कर सकते हैं, हमारा प्राइम मिनिस्टर कौन हो ये हमारे पास में राइट है।
चीफ मिनिस्टर कौन हो ये हमारे पास में राइट है, वोट देने का हमारे पास राइट है, राइट। अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स को कुछ खतरा होता है तो हम JUDICIARY के पास जा सकते हैं, हम रिट पिटिशन फाइल कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को देने के पीछे किसका रोल था? constituent assembly का बहुत बड़ा रोल था। constituent assembly जिसमें कि ओरिजिनली 389 मेंबर्स होने वाले थे। अब इस फिगर को याद रखना, कितने? 389। लेकिन ये प्लान था, लेकिन ये 389 वाला प्लान कभी इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। ये इंप्लीमेंट क्यों नहीं हो पाया अभी मैं इस बात को भी समझा दूंगा। देखो, तो इन्होंने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि 389 की जो टोटल स्ट्रेंथ होगी उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। दो पार्ट्स में क्यों डिवाइड किया ये भी मैं आपको समझा देता हूँ। अगर हम आज की बात करें तो आज के हमारे देश में देखोगे आप तो हमारे यहाँ स्टेट सिस्टम भी होता है एंड यूनियन टेरिटरीज भी होती हैं। State and union territories. Union territories जो कि डायरेक्टली रिपोर्ट करती हैं किसको? सेंट्रल गवर्नमेंट को, जिनमें कि सेंट्रल गवर्नमेंट का टोटल कंट्रोल होता है। और मैं बात करूं स्टेट्स की तो जिसमें कि सेंट्रल गवर्नमेंट नॉर्मली इंटरफेयर नहीं करता और स्टेट गवर्नमेंट ही उनका मैनेजमेंट करती है। सारी स्टेट्स का मैनेजमेंट स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में होता है। जब ब्रिटिशर्स इंडिया में थे तब उन्होंने इंडिया को दो पार्ट्स में इस तरीके से डिवाइड किया था। एक था ब्रिटिश इंडिया जिसमें उनकी प्रोविंसेस आती थी और दूसरी थी प्रिंसली स्टेट्स। प्रिंसली स्टेट्स। तो ब्रिटिश इंडिया का एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो ब्रिटिश इंडिया की जो प्रोविंसेस थी उसका एग्जाम्पल है मद्रास, वेस्ट बंगाल, राइट, फिर बॉम्बे, ये ब्रिटिश प्रोविंसेस के अंदर आती थी। और अगर मैं बात करूं प्रिंसली स्टेट्स की तो जैसे कि बीकानेर रियासत, राइट, जयपुर की रियासत, जोधपुर, उदयपुर, ये सब प्रिंसली स्टेट्स के अंदर आती थी। तो ब्रिटिशर्स ने ये डिसाइड किया कि 389 टोटल मेंबर्स होंगे, उसको डिवाइड किया कैसे, 296 सीट्स एंड 93 सीट्स। अब ये आप बोलोगे सर क्या ये अनफेयर नहीं हुआ कि जो राजा रजवाड़े थे उनके लिए 93 सीट्स और बाकियों के लिए 296 सीट्स, ऐसा क्यों? ये रिप्रेजेंटेशन ऐसा क्यों था? इसका रीज़न ये था कि बेसिकली सीट्स डिसाइड की गई थी on the basis of population. तो रफली ये था कि जहां एक मिलियन की पॉपुलेशन होगी वहां से एक रिप्रेजेंटेटिव की सीट होगी, तो ये पॉपुलेशन के बेसिस पे डिसाइड किया गया था। उसके बाद में 296 का मैंने फर्दर क्लासिफिकेशन कर दिया कि 292 मेंबर्स आए थे, 11 जो गवर्नर की प्रोविंसेस थी वहां से और 4 मेंबर्स आए थे कहां से, जो चीफ कमिश्नर की प्रोविंसेस थी वहां से। ठीक है, ये जो 93 सीट्स थी ये 93 सीट्स फिल नहीं हुई थी इनिशियली, ये 93 सीट्स फिल नहीं हुई थी क्योंकि जितने भी राजा थे जो प्रिंसली स्टेट्स थी उन्होंने डिसाइड किया कि हम इसका मेंबर नहीं बनेंगे। बाद में इसमें से वो मेंबर बन गए थे, इसमें से लगभग 70 मेंबर्स बन गए थे।
लेकिन बाद में बने वो अलग बात है, बट इनिशियली ऐसा नहीं हुआ था, राइट। तो ये पूरा 389 का मैंने आपको बाइफर्केशन करके बताया है। अब इसके लिए जब वोटिंग हुई तो वोटिंग, जैसे कि आज जो वोटिंग सिस्टम है जिसमें हम डायरेक्ट वोटिंग करते हैं, वो वोटिंग नहीं हुई थी। तब वोटिंग का सिस्टम जो था वो बेसिकली इनडायरेक्ट था। मतलब जितने भी इंडिया के लोग थे या ब्रिटिश इंडिया के लोग थे, राजाओं के राज में रहने वाले लोग थे, वो लोग वोट नहीं करते थे। इनडायरेक्ट इलेक्शन हुआ था। जो राइट, जो राजा रजवाड़ों का राज जहाँ पे था वहाँ तो ये बोल दिया कि नॉमिनेट कर सकते हैं, जितने भी किंग हैं वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को नॉमिनेट कर सकते हैं, बट उन्होंने नॉमिनेट किया ही नहीं, पहले तो नहीं किया था नॉमिनेट। और जो जितने भी ब्रिटिशर्स के अंडर आते थे उसमें क्या था, उसमें इनडायरेक्ट वोटिंग हुई थी, इनडायरेक्ट वोटिंग हुई थी, यानी कि जिन रिप्रेजेंटेटिव्स को पहले से चूज कर रखा है वही क्या करेंगे, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम जो होता है, प्रपोर्शनेट वोटिंग होगी एंड सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग जिसको बोलते हैं, उसके थ्रू इलेक्शन होता था, उसके थ्रू इलेक्शन तब हुआ था। जैसे कि आपको एग्जांपल दूं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए जब उनका अपॉइंटमेंट होता है तो हम लोग डायरेक्टली इंडिया के सिटीजन्स वोट नहीं करते। तो कौन वोट करता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए? तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए वोट करने का राइट होता है जो हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं ना, वही क्या करते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए वोट करते हैं। इज दैट क्लियर? समझ में आई ये बात? आगे चलते हैं। देखो इलेक्शन हुआ कितनी सीट्स पर, 296 सीट्स पर इलेक्शन हुआ। टोटल कितनी थी इनिशियली? 389, लेकिन मैंने आपको बताया कि 93 सीट्स पर, राइट, जो प्रिंसली स्टेट्स थी, राजाओं ने बोला, रजवाड़े जो थे उन्होंने कहा कि हम किसी रिप्रेजेंटेटिव को नहीं भेज रहे। फिर देखो क्या हुआ, रिजल्ट आया इसका, 208 सीट मिली इंडियन नेशनल कांग्रेस को, ठीक है, 208 सीट मिली कांग्रेस को। मुस्लिम लीग को मिली 73 सीट्स, 73 सीट्स मिली मुस्लिम लीग को, एंड 15 जो सीट्स थी वो मिली स्मॉल ग्रुप्स एंड इंडिपेंडेंट जो थे कैंडिडेट्स थे उनको मिली। तो ये था 296 सीट्स का बाइफर्केशन। हमने दो तरीके के बाइफर्केशन देखे, एक हमने बाइफर्केशन देखा जो 389 सीट्स थी उसका बाइफर्केशन देखा, 296 सीट्स में वो कैसे हुई ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद 296 सीट्स का बाइफर्केशन भी हमने यहाँ पे देख लिया। 93 सीट्स जो थी वो फिल्ड नहीं हुई थी। पहली मीटिंग अब कब हुई देखो, अब आया दिन दिसंबर नाइनटीन, दिसंबर 9 1946 का। दिसंबर 9 1946 को पहली मीटिंग हुई, बट अगेन जहां पॉलिटिक्स हो गई वहां ड्रामा भी होगा, और ड्रामा हुआ। मुस्लिम लीग ने कहा हम मीटिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे।
मुस्लिम लीग ने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन 211 मेंबर्स ने मीटिंग को अटेंड किया। कितने मेंबर्स अटेंड किया? 211। कितने इलेक्ट हुए थे ये आपके सामने है, राइट। कितने इलेक्ट हुए ये आपके सामने है। ये पूरा का पूरा हमने देख लिया बाइफर्केशन। 211 मेंबर्स ने मीटिंग अटेंड करी क्योंकि मुस्लिम लीग ने मीटिंग अटेंड नहीं करी थी। और इस पहली मीटिंग के प्रेसिडेंट बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। क्यों बनाए गए? क्योंकि ये ओल्डेस्ट मेंबर थे, इसलिए इन्हें पहला प्रेसिडेंट बनाया गया था। मैं चाहूँगा कि आप इन सारे नोट्स को मेरे साथ-साथ नोट करते जाओ ताकि आपके भी नोट्स बन जाएं और आपको किसी भी कॉन्सेप्ट को रिकॉल करने में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। बाद में क्या होता है देखो, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के बाद Dr Rajendra Prasad जो थे वो बने प्रेसिडेंट, क्योंकि डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो बेसिकली एक तरीके से इंटरिम प्रेसिडेंट थे, एक बार के लिए उन्हें बनाया गया था। Dr Rajendra Prasad बने constituent assembly के पहले प्रेसिडेंट। अब देखो इस क्वेश्चन में कई लोग गलती करते हैं, Dr Rajendra Prasad की जगह डॉक्टर बी आर अंबेडकर लिखकर आ जाते हैं। तो मैं उन लोगों को ये बता दूं कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो हैं वो ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे, वो इस कमेटी के हेड नहीं थे। Is that clear? फिर बने Dr Rajendra Prasad प्रेसिडेंट और दो वाइस प्रेसिडेंट थे constituent assembly के पहले दो वाइस प्रेसिडेंट थे, एक थे मिस्टर एच सी मुखर्जी और दूसरे थे mister V T Krishnamachari, mister V T Krishnamachari. Constituent assembly ने अपना काम शुरू कर दिया, राइट। और फर्स्ट जो इसकी मीटिंग है, फर्स्ट मीटिंग के लिए यहाँ पे मैंने लिखा है एफ एम। फर्स्ट मीटिंग कब हुई? फर्स्ट मीटिंग हुई on the day of December ninth 1946। 13 दिसंबर की मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है जो 1946 को हुई थी, क्योंकि इस मीटिंग में पंडित नेहरू ने ऑब्जेक्टिव्स एंड रेजोल्यूशंस रखे थे। कौन सी मीटिंग थी? 13 दिसंबर 1946 की, जिसमें उन्होंने इसके फंडामेंटल्स रखे और इसकी फिलॉसफी को रखा कि constituent assembly के फंडामेंटल्स क्या हैं और इसकी फिलॉसफी क्या होगी, राइट। बाद में क्या हुआ, रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव्स जो थे प्रिंसली स्टेट्स के, वो ग्रेजुअली उन्होंने क्या किया, इसको ज्वाइन कर लिया। अप्रैल 28 1947 को, right, representative of 6 states were part of the assembly, वो भी इसका पार्ट बन चुके थे। फिर constituent assembly, संविधान सभा ने अपना काम शुरू कर दिया और उसके बाद में क्या हुआ, साल आया 1947 का, भारत की आज़ादी का साल। लेकिन जब इंडिया आज़ाद हुआ था तब इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट नहीं हुआ था, क्यों नहीं हुआ था वो देख लो, क्योंकि तब आया था द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 और इसमें तीन मेजर चेंजेस किए थे। इन तीन मेजर चेंजेस को याद रखिएगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इनकी इंपॉर्टेंस का कोई जवाब नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ये constituent assembly का, क्योंकि जब इंडियन इंडिपेंडेंस आया ना 1947 में, तो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ने ये क्लियर किया कि constituent assembly को तीन पावर्स दी। पहली पावर तो ये दी कि constituent assembly को फुली सॉवरेन बॉडी बना दिया। अब यहाँ पे सॉवरेन वर्ड का मतलब क्या है? फ्री फ्रॉम एनी कंट्रोल, मतलब constituent assembly के ऊपर किसी का भी कोई कंट्रोल नहीं होगा। और ये पावर दे दी कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने जो लॉ बनाए हैं उसको constituent assembly एब्रोगेट कर सकती है, ऑल्टर कर सकती है, पूरा बदल सकती है। मतलब ब्रिटिश रूल्स मानने के लिए आप बाउंड नहीं हो, राइट। और साथ ही साथ इसको बना दिया लेजिस्लेटिव बॉडी। लेजिस्लेटिव बॉडी का मतलब कानून बनाने का राइट दे दिया, कानून बनाने का अधिकार दे दिया। और यहाँ पे दो अलग तरह के फंक्शंस दिए। वो दो सेपरेट फंक्शंस क्या थे? एक तो ये कि आप इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाओगे, भारत का संविधान बनाओगे, और इसके अलावा जो ऑर्डिनरी लॉज हैं वो भी आप बना सकते हो। ऑर्डिनरी लॉज की मैं बात करूं तो जो इंडिया में एक्ट्स हैं, जो स्टैट्यूट्स हैं, वो ऑर्डिनरी लॉ के एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि right to information act, consumer protection act, civil procedure code, Indian penal code, Indian evidence act. ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल्स हैं? ये सारे के सारे ऑर्डिनरी लॉज के एग्जाम्पल हैं। हालांकि मैंने आपको जो एग्जाम्पल दिए इसमें से कुछ लॉज ऐसे हैं जो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन से पहले ही बन चुके थे, जैसे कि सीपीसी 1908, इंडियन पीनल कोड 1860। तो ये सारे के सारे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है। लेकिन constituent assembly को ऑर्डिनरी लॉज बनाने की भी पावर दे दी गई थी। आज की डेट में इंडिया में ऑर्डिनरी लॉज कौन बनाता है? आपका आंसर होगा parliament of India. Yes, you are right, parliament of India या भारतीय संसद जो है वो लॉ बनाती है। अगर मैं बात करूं, राइट, सेंट्रल, अगर हम सेंट्रल लेवल पे बात करें, स्टेट लेवल पे बात करें तो विधानसभा के पास ही राइट होता है या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास में राइट होता है, और फिर संसद में ये राइट होता है, सेंट्रल लेवल पे राइट होता है। तो लेजिस्लेटिव बॉडी भी इसको बना दिया गया और लेजिस्लेटिव बॉडी का हेड बनाया गया जीवी मावलंकर जी को। किसको बनाया गया? जीवी मावलंकर जी को बनाया गया। अब यहाँ पे एक चेंज ये आया कि जो मुस्लिम लीग थी उसने विड्रॉ कर लिया, मुस्लिम लीग ने विड्रॉ कर लिया और विड्रॉ करने की वजह से 296 मेंबर्स में से कितने बचे? 229 मेंबर्स बचे।
ठीक है। और जो प्रिंसली स्टेट्स थी जिन्होंने बाद में constituent assembly को ज्वाइन किया था, उनमें से भी कुछ ने विड्रॉ किया पाकिस्तान बनने की वजह से, पाकिस्तान बनाने के लिए, और उसमें बची कितनी? उसमें बची सेवेंटी, सेवेंटी मेंबर्स उसमें से बचे। आउट ऑफ 93 उसमें से बचे कितने? उसमें से बचे 70। तो ये हमने पूरा का पूरा जो 389 मेंबर्स का प्रपोजल था उसमें जो चेंजेस हुए, हमने उन सारे चेंजेस को अभी डिस्कस किया। देखो कितने चेंजेस हुए, और ये चेंजेस हुए मुस्लिम लीग की वजह से या राजाओं की वजह से, रजवाड़ों की वजह से, जो कि constituent assembly संविधान सभा का हिस्सा नहीं बनना चाहते थे। Is that clear? तो ये तीन बड़े चेंजेस हुए थे जो आपको याद रखने हैं। कब हुए थे? इन द ईयर 1947, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ? 1949 में constituent assembly ने यह डिसाइड किया कि इंडिया को कॉमनवेल्थ का मेंबरशिप दिला दी जाएगी, इंडिया को कॉमनवेल्थ का मेंबर बना दिया जाए। इंडिया को कॉमनवेल्थ का मेंबर क्यों बनाया गया था, इसके ऊपर कई लोगों ने क्वेश्चंस भी पूछे और ये कहा कि इंडिया तो सॉवरेन है, फ्री फ्रॉम एनी इंटरनल और एक्सटर्नल कंट्रोल, तो क्यों बने इंडिया कॉमनवेल्थ का मेंबर? तो इंडिया तो यूनाइटेड नेशंस के भी मेंबर है, कब से? 1945 से। और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का ये कहना था कि इंडिया अगर कॉमनवेल्थ की मेंबर है तो इंडिया कॉमनवेल्थ की मेंबरशिप से कभी भी, मेंबरशिप को कभी भी इंडिया गिव अप कर सकता है, इसके लिए इंडिया बाउंड नहीं है, राइट। कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ में बेसिकली वो कंट्रीज़ आती हैं जिनमें कि ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था, ब्रिटिश गवर्नमेंट का कंट्रोल था, उन कंट्रीज़ को बेसिकली कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ कहा जाता है। उसके बाद constituent assembly ने कब तक काम किया ये ज़रा समझो। तो constituent assembly ने कब तक काम किया ये बातें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले constituent assembly ने, संवैधानिक सभा ने, राइट, लगभग 64 लाख का एक्सपेंडिचर किया, 64 लाख रुपए खर्च किए, 2 साल 11 महीने 18 दिन, यानी कि लगभग 3 साल का टाइम लगा इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में, 3 साल का लगभग टाइम लगा। 26 नवंबर राइट 1949 को इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट हो गया था। कब कंप्लीट हुआ था? 26 नवंबर 1949 को। और इसलिए हम 26 नवंबर 1949 का दिन हम याद रखते हैं और हर साल हम 26 नवंबर को सेलिब्रेट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन डे। लास्ट जो मीटिंग हुई थी ना इस constituent assembly की, वो मीटिंग हुई थी 24 जनवरी 1950। 24 जनवरी 1950 को इसकी लास्ट मीटिंग हुई थी, इसका फाइनल सेशन हुआ था, क्योंकि इस दिन बना दी गई थी Provisional parliament, right. Provisional parliament को बना दिया गया। और जो प्रोविजनल पार्लियामेंट बनी वो पता है कौन बना प्रोविजनल पार्लियामेंट? constituent assembly को ही बना दिया गया था प्रोविजनल पार्लियामेंट। कब बनाया गया था? 26 जनवरी 1950। 24 जनवरी को constituent assembly, संवैधानिक सभा की लास्ट मीटिंग हुई थी और 26 जनवरी को इसे बना दिया गया था प्रोविजनल पार्लियामेंट। क्यों बनाया गया था? क्योंकि तब तक इंडिया में इलेक्शंस नहीं हुए थे और जब इंडिया में इलेक्शंस हुए 1951, 1952, और जब इलेक्शन हुए, जब नई गवर्नमेंट बनी, तब नई गवर्नमेंट बनने तक जो constituent assembly थी उसने काम किया था। और constituent assembly ने कैसे काम किया? अब काम किया जब भारत का संविधान, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जब लागू हो गया, तब काम किया एज ए प्रोविजनल पार्लियामेंट। ये 1950 से लेकर टिल इलेक्शंस ऐसा हुआ था, ठीक है। 1949 में कॉमनवेल्थ की मेंबरशिप ली थी। 1947 को 22 जुलाई को हमारा नेशनल फ्लैग constituent assembly ने अडॉप्ट कर लिया था। 24 जनवरी 1950, ये दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, 24 जनवरी 1950। 26 नवंबर क्यों इंपॉर्टेंट है ये मैंने आपको बता दिया, क्योंकि उस दिन constitution of India कंप्लीट हो गया था। और 24 जनवरी क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि एक तो लास्ट मीटिंग हुई थी constituent assembly की, संवैधानिक सभा की लास्ट मीटिंग हुई थी on the day of twenty fourth of January 1950, जिस दिन इसका फाइनल सेशन हुआ था, ठीक है, फाइनल सेशन इसका हुआ था। 24 जनवरी को कुछ और चीज़ें भी हुई थी, जैसे कि नेशनल सॉन्ग को अडॉप्ट किया था और इसके साथ साथ Dr Rajendra Prasad को इंडिया का पहला प्रेसिडेंट बना दिया गया था। इंडिया का पहला प्रेसिडेंट उन्हें बना दिया गया था। अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन भी पूछ ले कि कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली थी इसमें कितनी कमिटीज थी, संवैधानिक सभा में कितनी कमिटीज थी, तो इसका आंसर है, देखो दो तरह की कमिटीज थी, major committees and minor committees. Is that clear? Major committees and minor committees. 8 major committees थी और 13 माइनर कमिटीज थी constituent assembly में। वो जो 8 मेजर कमिटीज थी उनमें कौन-कौन सी कमिटीज थी? constituent assembly के हेड थे Dr Rajendra Prasad, और जो इसमें कमेटी थी ड्राफ्टिंग कमेटी, जिसके हेड थे कौन? जिसके हेड थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया आपको कि B R Ambedkar drafting committee के हेड थे और Dr Rajendra Prasad जो थे वो constituent assembly के हेड थे, संवैधानिक सभा के हेड थे। 8 मेजर कमिटीज थी जैसे कि union power, union constitution committee, drafting committee, और 13 माइनर कमिटीज थी जैसे कि finance and staff, house committee, ad hoc committee. तो ये थी minor committees. So I really hope कि इस वीडियो के थ्रू आपको पूरा का पूरा constituent assembly का टॉपिक क्लियर हो चुका है और इसको लेकर आपके माइंड में अब कोई डाउट नहीं है।
Constituent assembly, संवैधानिक सभा के आगे के जो टॉपिक है indian polity के, इनको मैं डिस्कस करूंगा आने वाले वीडियोस में। तो आने वाले वीडियोस में हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे जो कि indian polity से रिलेटेड है और आपके एग्जाम के लिए काम की है। वीडियो देखा होगा तो आपको पूरा वीडियो अच्छे समझ में आया होगा, सारे कॉन्सेप्ट्स आपको I am very sure clear हो गए होंगे। नोट्स ज़रूर बना लेना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और आपके वो दोस्त या आपके वो रिलेटिव्स जो कि किसी तरीके से indian polity की पढ़ाई कर रहे हैं या indian polity को पढ़ना चाहते हैं तो उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। So that's it from my side. मैं आपसे मिलता हूँ एक नए वीडियो में। Keep watching. Thank you so much.